अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम लोग आप लोग के टेंथ क्लास के उर्दू के दरख्शा की किताब से चैप्टर नंबर 17 पढ़ने जा रहे हैं, जिसका नाम है Manajire Qudrat. देखिए, ये जो चैप्टर है ये एक नज़्म है। नज़्म मतलब आप लोग समझते हैं ना, पोएम। इंग्लिश में पोएम बोला जाता है और हिंदी में कविता बोला जाता है। जो आप लोग कविता पोएम सुनते हैं ना, पढ़े भी होंगे बचपन में कविता, ठीक है। तो कविता और पोएम को ही उर्दू में नज़्म कहते हैं, ठीक है। और उर्दू में नज़्म का मतलब होता है मोती पिरोना, यानी कि जिस तरह एक माला बनाने के लिए धागे में एक एक करके मोती को पिरोया जाता है ना, बिल्कुल उसी तरह उर्दू में नज़्म को लिखने के लिए, नज़्म तैयार करने के लिए लफ्ज़ों को, वर्ड्स को, उर्दू के वर्ड्स को एक एक करके पिरोया जाता है। सुंदर और अच्छे लफ्ज़ों का यूज़ किया जाता है और उसके बाद से नज़्म में जो भी कायदा कानून होता है उसको फॉलो कर कर नज़्म को लिखा जाता है, ठीक है। कविता को लिखी जाती है उर्दू में, ठीक, तब जाकर एक नज़्म तैयार होता है। तो ये भी जो चैप्टर है ना, एक नज़्म ही है जो कि बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और आसान है। मैं गारंटी देती हूँ आप लोगों को समझ में आएगा, ठीक है। देखिए, Manajire Qudrat का मतलब पहले समझिए। कुदरत का मतलब तो आप लोग जानते ही हैं, प्रकृति, नेचर को ही बोलते हैं हम लोग कुदरत। और मनाजिर जो है ना, मनाजिर प्लूरल वर्ड है, यानी कि बहुवचन है, ठीक है। इसका सिंगुलर वर्ड यानी कि एक वचन होता है मंजर, यानी कि दृश्य। Manajire Qudrat यानी कि कुदरत का दृश्य, प्रकृति का दृश्य इस चैप्टर में दिखाया गया है। दृश्य को इंग्लिश में बोला जाता है सीन, साइट, ठीक है। तो यहाँ पर नेचर का सीन दिखाया गया है, कुदरत का सीन दिखाया गया है, दृश्य दिखाया गया है इस चैप्टर में। एक्चुअली में Chakbast जो है ना, वो देहरादून गए थे घूमने के लिए। तो जब वो देहरादून गए ना, तो वहाँ के दृश्य को देखे, वहाँ के पहाड़ी इलाकों को देखे, ठीक है, और उससे मोटिवेट हो गए। और मोटिवेट होकर उन्होंने ये नज़्म लिख दिया, कविता लिख दिया, जिसमें वो वही देहरादून के पहाड़ी इलाकों का मतलब दृश्य दिखाए है, वहाँ का सीन दिखाए हैं, वहाँ का कुदरत का सीन दिखाया है। तो इसीलिए इस चैप्टर का टाइटल क्या हो गया है, Manajire Qudrat, यानी कि कुदरत का दृश्य, कुदरत का सीन, प्रकृति का सीन, ठीक। तो वैसे हम लोग इस नज़्म यानी कि इस कविता को पढ़ेंगे, लेकिन सबसे पहले इस चैप्टर के जो राइटर हैं, मुसन्निफ़, उनके बारे में जानना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछ देता है। तो देखिए, Manajire Qudrat नाम के चैप्टर के लेखक यानी कि मुसन्निफ़ है Chakbast. क्या नाम है? Chakbast. देखिए, इनका पूरा नाम पंडित बर्ज नारायण है। भले ही इन, मतलब ये Chakbast के नाम से मशहूर हो गए। क्यों मशहूर हुए? क्योंकि इनका तखल्लुस जो था ना, वो Chakbast था। मतलब ये अपने शेर व शायरी के लास्ट लाइन में जो नाम यूज़ करते थे ना, वो Chakbast यूज़ करते थे, और इसीलिए Chakbast के नाम से मशहूर हो गए। भले ही ये इनका पूरा नाम पंडित बर्ज नारायण था, लेकिन मशहूर हुए Chakbast के नाम से। आगे बढ़िए, इनकी पैदाइश की बात कर ले तो अट्ठारह सौ बयासी ईस्वी में यूपी के फैज़ाबाद में हुई है।
Chakbast की पैदाइश कहाँ हुई है? तो अठारह सौ बयासी ईस्वी में यूपी के फैज़ाबाद में। लेकिन इनके जो आबा अजदाद थे, यानी कि इनके बाप दादा थे, वो कहाँ के थे? लखनऊ के थे, ठीक है, लखनऊ में रहते थे। तो इसीलिए जो Chakbast थे वो बचपन में ही लखनऊ चले गए। भले उनकी पैदाइश यूपी के फैज़ाबाद में हुई, लेकिन उनके बाप दादा लखनऊ लखनऊ के थे, तो इसीलिए वो बचपन में ही लखनऊ चले गए और वहीं पर इब्तदाई तालीम हासिल की, यानी कि शुरुआती शिक्षा ली, ठीक है। आगे बढ़िए, अवेकनिंग कॉलेज लखनऊ में दाखिला हुआ Chakbast का और उन्नीस सौ पाँच में बीए किया। कौन? Chakbast. उन्नीस सौ पाँच में इन्होंने बीए भी कर लिया और उन्नीस सौ आठ में उन्होंने वकालत का इम्तहान भी पास किया। उन्नीस सौ आठ में वो वकालत का इम्तहान पास कर लिए और वो वकील बन गए और धीरे धीरे वो मशहूर होने लगे। लखनऊ के बड़े बड़े वकीलों में इनका नाम आने लगा और ये धीरे धीरे बहुत ज़्यादा फेमस हो गए, ठीक है। आगे बढ़िए, बचपन ही से शायरी का शौक़ था Chakbast को ना, बचपन ही से शायरी का शौक़ था, तो इसीलिए नौ दस साल की उम्र में ही वो Chakbast ने पहली गज़ल लिखी थी। नौ नहीं तो दस साल के होंगे तो वो पहली गज़ल लिखे थे, ठीक है। और जब उन्होंने गज़ल लिखा ना तो पीछे मुड़ कर नहीं देखा कि मुझे क्या करना है क्या नहीं करना है, बस वो गज़ल लिखे और लिखते ही चले गए, ठीक है। मतलब उनको दिलचस्पी आ गई गज़ल लिखने में और वो लिखते ही चले गए और अंतिम सांस तक उन्होंने गज़ल लिखा, ठीक है। और यहाँ पर देखिए मैं तीन नाम लिखी हूँ जो कि Chakbast के ये तीनों जन टीचर हैं। देखिए शेर और शायरी के ये टीचर है, याद रखिएगा। एक है आतिश, दूसरे है गालिब और तीसरे है अनीस। ये तीनों जन जो है शेर और शायरी के टीचर है। किन के? Chakbast के, ठीक है। Chakbast इन्हीं से राय लिया करते थे और एक तरह से इन्हीं के बताए हुए रास्ते पर चलते थे Chakbast, ठीक है। आगे बढ़िए, उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी में एक मुकदमा के सिलसिले में Chakbast रायबरेली आए और अदालत में कामयाबी के साथ उसी दिन लखनऊ जाने के लिए स्टेशन पर आए, ट्रेन में बैठे ही थे। देखिए यहाँ पर ज़रा शुरू से और शांति से समझिए। Chakbast जो है ना उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी में एक मुकदमा यानी कि एक केस के सिलसिले में लड़ने के लिए, केस लड़ने के लिए वो रायबरेली आए थे। लखनऊ से अपने घर को छोड़कर रायबरेली आए थे, ठीक है, एक केस लड़ने के लिए। तो वक-, अदालत में उन्होंने वकालत की, यानी कि केस लड़ी और केस जीत भी गए, वो मुकदमा जीत भी गए। और उसी दिन फिर से वापस लखनऊ जाने के लिए स्टेशन पर आए, ट्रेन पर बैठे ही थे कि दिमाग पर फालिज का हमला हुआ और जुबान बंद हो गई। जब वो लखनऊ जाने के लिए, केस तो जीत गए, लखनऊ जाने के लिए स्टेशन के ट्रेन पर बैठे थे, तो वही ट्रेन पर बैठे ही थे तब तक उनके दिमाग पर फालिज मार दिया और उनकी ज़ुबान हमेशा हमेशा के लिए बंद हो गई। और देखिए सात बजे शाम को स्टेशन पर ही उनका इंतकाल हो गया और फिर उनको लखनऊ लेकर गया और वहीं पर ले जाकर दफ-, दफना दिया गया। देखिए फालिज जो है बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक चीज़ होती है, कभी भी कहीं पर भी मार सकती है। तो Chakbast के साथ वैसे ही हुआ था, वो ट्रेन में बैठे थे तो उनको दिमाग पर फालिज मार दिया।
तो इसीलिए उनकी मौत हो गई। तो ये हो गया Chakbast के बारे में कुछ डिटेल्स जो आप लोगों को याद रखना है। अब चलिए हम लोग इस नज़्म यानी कि इस कविता को पढ़ते हैं और समझते हैं कि आखिर Chakbast जो है वो देहरादून गए थे तो देहरादून के पहाड़ी इलाके में वो क्या-क्या देखे और क्या-क्या इस कविता में बताए हैं। Manajire Qudrat, अब हम लोग प्रकृति का दृश्य देखेंगे। चलिए मैं आप लोगों का बुक ले लेती हूँ। हाँ, तो ये है, स्टार्ट होता है आप लोगों का Manajire Qudrat नाम का ये कविता। देखिए शुरू शुरू में जो है ना Chakbast लिखे हैं कि फ़ज़ाए कोह में ऐसी हवा समाती है, बशर की रूह को राहत की नींद आती है। इसमें बोल रहे हैं कि कोह मतलब होता है पहाड़, ठीक है, तो पहाड़ी इलाके में ऐसी हवा समाती है कि बशर की रूह को यानी कि इंसान की रूह को राहत की नींद आती है, ये बता रहे हैं Chakbast, ठीक है। यानी कि जब वहाँ देहरादून गए हैं तो वहाँ की सबसे पहले पहाड़ी इलाके के बारे में बताए हैं कि वहाँ की हवा जब चलती है ना, ऐसी हवा समाती है, ऐसी हवा चलती है कि इंसान की रूह को राहत की नींद आती है। बस एक आलिम हूँ, चार सितम तारी है, न शोर व शर है न दुनिया की आहवज़ारी है। इसमें बोल रहे हैं कि बस यहाँ पर चारों तरफ सन्नाटा है, वीरानी छाई हुई है, ना शोर व शर है और ना दुनिया की आहवज़ारी है। मतलब ना यहाँ पर गाड़ी वगैरह की आवाज़ सुनाई दे रही है और ना ही लोगों के रोने और गिड़गिड़ाने की आवाज़ सुनाई दे रही है। यहाँ पर चारों तरफ सन्नाटा है, वीरानी छाई हुई है, ठीक है। असर दिखाता है कुदरत का नगमा दिलगीर, शजर हजर से टपकती है राग की तासीर। बोल रहे हैं कि यहाँ पर जो असर दिखाता है ना वो कुदरत का नगमा असर दिखाता है। वाकई में कुदरत का ये, ये जो नगमा गाता है ना, क्या खूबसूरत गाता है, दिल को शांति मिलती है, ठीक है। शजर और हजर यानी कि शजर का मतलब होता है पेड़, दरख्त, और हजर का मतलब होता है पत्थर, ठीक है। तो बोल रहा है कि पेड़, वहाँ के पेड़ और पत्थर भी ना ऐसे नगमा सुनाते हैं कि दिल को शांति मिलती है, ऐसा राग गाते हैं। यह राग वह है जो मिज़राब का असीर नहीं, यह हर्फ कान के पर्दों में गोशागीर नहीं। बोल रहे हैं कि ये राग जो है, जो कुदरत नगमा गा रही है, जो राग सुना रही है, ये राग कोई मिज़राब का असीर नहीं है। मिज़राब बोलते हैं म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट को, गिटार, तबला, ढोलक को हम लोग मिज़राब बोलते हैं, जो कि जिससे म्यूजिक निकलता हो, ठीक है। तो बोल रहे हैं, बोल रहे हैं इसमें कि ये जो कुदरत नगमा गा रही है, जो राग सुना रही है, ये कोई राग, ये राग जो है ना कोई गिटार, तबला, ढोलक का राग नहीं है, कोई म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट का राग नहीं है, ये कुदरत का राग है, कुदरत नगमा सुना रही है और ये किसी भी इंसान के कान में नहीं समा सकता है, इसे सिर्फ वही सुनेगा, उसे दिल गदाज है जिसका, हो दिल में सोच तो रग रग में साज है उसका। इसमें बोल रहे हैं कि इस राग को जो नगमा, जो कुदरत जो है नगमा सुना रही है, जो राग गा रही है, ये राग सिर्फ वही सुनेगा जिसका दिल गदाज हो, यानी कि जिसका दिल नर्म दिल हो, ठीक है, जिसका दिल साफ हो, सच्चा हो। हो दिल में सोच तो रग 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 में साज है उसका। जिसके दिल में सोच हो यानी कि जलन हो, वो कभी भी इस नगमे को, इस राग को नहीं सुन सकता है। हरीम ख़ास में कुदरत की बारियाबी थी, निगाह शौक़ में एक शान बेहिजाबी थी। यहाँ पर बोला जा रहा है कि कुदरत चाहती थी कि दुनिया मुझे देखे, लोग मुझे देखे, मैं पर्दा, मैं बेपर्दा हो जाऊँ, लेकिन कुदरत ने मतलब इस दुनिया में ऐसी ऐसी खूबसूरत चीज़ें बना दी जिसे देखकर लोगों को ये एहसास हो सके कि देखो बनाने वाला इतना खूबसूरत बनाया है तो उस मतलब वो कितना खूबसूरत होगा। ठीक है, प्रकृति ने, खुदा ने इस दुनिया में बहुत ही ऐसी ऐसी खूबसूरत चीज़ें बनाई हैं जिसे देखकर दिल खुश हो जाता है और शांति मिलती है। तो सोचिए इतनी खूबसूरत खूबसूरत चीज़ें खुदा ने बनाया है तो सोचो बनाने वाला कितना खूबसूरत होगा। तो यही बात का एहसास दिलाने के लिए कि जब बनाने वाला इतना खूबसूरत बना सकता है तो सोचिए वो कितना खूबसूरत होगा। यही बात का एहसास दिलाने के लिए ने प्रकृति ने इस दुनिया में बहुत ही अजूबा अजूबा चीज़ें बनाई हैं। ठीक है, शरीक जा थी वज़े कदीम कुदरत की, अया थी संग व शजर से कशिश मोहब्बत की। यहाँ पर बोला जा रहा है कि ये जो कुदरत का रिश्ता है ना, इस दुनिया से, इस सरज़मीन से जो है ना लाखों करोड़ों वर्षों से चला रहा है और इनके बीच एक कशिश मोहब्बत है। ठीक है, जो कि हमें शजर और संग और शजर से दिखाई दे रहा है, यानी कि पेड़ पत्थर पौधों उसके बाद से झरनों से दिखाई दे रहा है। ठीक है, झरना जो है लाखों करोड़ों वर्षों से मतलब गिरता चला आ रहा है, झरना बहते चला आ रहा है। तो इससे क्या मालूम चल रहा है कि ये जो कुदरत है, प्रकृति का जो रिश्ता है इस सरज़मीन से लाखों करोड़ों वर्षों से, सदियों से चला आ रहा है। ठीक है, तो वही यहाँ पर बात बताई गई है। शराब इश्क हकीकी से था हर एक सरशार, सजर था, कोह था, चश्मा था या मस्त गुबार। यहाँ पर बोल रहे हैं कि शजर भी था, शजर मतलब समझते हैं ना, पेड़, अभी मैं आप लोगों को बताई दरख्त, पेड़ भी था, पत्थर भी था, झरना भी था और हाथ में रखी हुई मिट्टी भी थी। ये जितने भी थे ये सभी शराब को पीकर, शराब के नशे में धुत थे। ये भी मतलब चाहते थे कि मैं प्रकृति को देखूं, मैं नेचर को देखूं, ठीक है, उसके चेहरे को देखूं जो कि हम लोगों को इतना खूबसूरत बनाया है, वो कितना खूबसूरत होगा, मैं उनको देखूं। ठीक है, दरख्त व कोह है क्या ज़ात पाक इंसान क्या, तियूर क्या है, हवा क्या है, अब्र बारा क्या है। यहाँ पर बोला जा रहा है पेड़ क्या है, दरख्त क्या है, पहाड़ क्या है, इंसान की ज़ात पाक क्या है, तियूर क्या है यानी कि परिंदे क्या है, हवा क्या है और बरसने वाली बारिश क्या है। यह मौज हस्ती बेदार के अनासिर है, सब एक काफिला शौक के मुसाफिर है। यहाँ पर बोला जा रहा है ये जितने भी हैं पेड़ पत्थर पहाड़, इंसान की ज़ात पाक, परिंदे, हवा, बरसने वाली बारिश, ये जितने भी हैं ये एक लहर है जिनकी शुरुआत हो चुकी है और इनका मंजिल कहीं और है और इनको एक ना एक दिन मंजिल ज़रूर मिलेगी। ये सब जो है एक काफ़िले शौक़ के मुसाफिर है। ये जितने भी है पहाड़ पेड़, पहाड़ पेड़, उसके बाद से इंसान की जात पात, परिंदे, बरसने वाली बारिश, ठीक है, हवा, ये जितने भी एक काफ़िले के मुसाफिर। आप ही लोग सोचिए ना, हम लोग जो है इंसान ये पैदा हुए हैं तो ये मतलब सफ़र स्टार्ट हो चुका है, शुरू हो चुका है, बस अब हम लोग मर जाएंगे, इंतकाल कर जाएंगे, हम लोगों का सफ़र जो है वो ख़त्म हो जाएगा। तो यही पर बोला जा रहा है कि जितनी भी चीज़ें हैं, पेड़ पौधे, पहाड़, उसके बाद से जो कुछ भी हवा, बरसने वाली बारिश, जितने भी और इस दुनिया में जितने भी इंसान हैं ये सफ़र तय कर चुके हैं, बस इनको अपनी मंजिल का इंतज़ार है। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। यह दिल के टुकड़े हैं कुदरत के, इनमें बैर नहीं, सब एक गोद के पाले हैं, कोई गैर नहीं। यहाँ पर बोला जा रहा है कि जितनी भी चीज़ें हैं कुदरत के दिल के टुकड़े हैं, कुदरत ने इस दुनिया में जितनी भी चीज़ें बनाई हैं, प्रकृति ने जितनी भी चीज़ें बनाई हैं, वो सब कुदरत यानी कि प्रकृति के दिल के टुकड़े हैं, जिनमें कोई बैर नहीं है, कोई भी अंतर नहीं है। ऐसा नहीं है कि कुदरत किसी का वैल्यू जो है वो कम कर दिया है और किसी का वैल्यू ज़्यादा कर दिया है, सभी को बराबर बनाया है, सभी जो है एक ही गोद के पाले हैं। ठीक है, जिसमें कोई गैर नहीं है। कुदरत जो है, जो कुदरत जो है सभी सामान को, सभी चीज़ को, इस दुनिया में जितनी भी चीज़ें बनाई हैं कुदरत ने, वो सभी को एक समान बनाई है। ठीक है, को, कोई उसमें गैर नहीं है और कोई बैर नहीं है, यानी कि ना ही उसमें कोई अंतर है और ना ही कोई गैर है। उन्हें उन्हीं से नगमा कुदरत है औज़ औज़ व पस्ती में, अब एक साज के पर्दे हैं बज़्म हस्ती में। यहाँ पर बोला जा रहा है कि इस दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं ना, जितनी भी चीज़ें, उसमें खूबसूरती सिर्फ और सिर्फ कुदरत के वजह से है। ठीक है, जुदा किसी से भी हस्ती का अपने राज नहीं, कुछ आबशार में और हम में इम्तियाज़ नहीं। यहाँ पर बोला जा रहा है कि कुदरत ने इस दुनिया में जितनी भी चीज़ें बनाई है ना, उसमें कोई भी अंतर नहीं है, सभी जो है एक समान है। और आप लोग खुद सोचिए ना, इस दुनिया में जितने भी लोग हैं ना, सभी को खुदा ने यानी कि कुदरत ने बराबर बनाया है। देखते हैं कोई इंसान जो है बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट रहता है तो उसके अंदर कोई ना कोई कमी रहती है, या फिर कोई इंसान बहुत ज़्यादा खूबसूरत ही रहता है तो उसके अंदर भी कोई ना कोई कमी रहती है। और कोई इंसान मतलब चेहरे से अच्छा नहीं है लेकिन उसके अंदर हुनर रहती है, काबिलियत रहता है। ठीक है, तो खुदा ने हर इस दुनिया में जितने भी इंसान हैं सभी को बराबर बनाया है और झील में और हम में कोई भी अंतर नहीं है, कोई भी इम्तियाज़ नहीं, झील में और हम में कोई अंतर नहीं है। है जिस्म खाक यहाँ, उसका जिस्म पानी है, जो रूह हम में है उसमें वही रवानी है। बस फ़र्क इतना है कि जो झील है, झरना, वो उसका जिस्म जो है वो पानी से बना हुआ है और हम इंसान का जिस्म जो है वो खाक यानी कि मिट्टी से बना हुआ है। और जिस तरह झरना जो है गिरता जाता है और आगे बढ़ता जाता है, बिल्कुल उसी तरह हम अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ते जाते हैं। हम में और झरने में कोई अंतर नहीं है। ठीक है, इस प्रकृति में कुदरत ने जितनी भी इस दुनिया में चीज़ें बनाई हैं सबको एक समान बनाई है, किसी को बड़ा या फिर छोटा नहीं बनाया है, सभी को एक समान देखा है और एक समान बनाया है। ठीक है, तो ये लास्ट में जो है आप लोगों का ये Manajire Qudrat नाम का जो चैप्टर है ये कंप्लीट होता है। यही था आप लोगों का लास्ट लाइन। I think आप लोगों को समझ में आया होगा। कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा और जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और उसके बाद से वीडियो को शेयर कर दीजिएगा अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। ठीक है, तो चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।